मुख्य मंत्री देवेंदर फ्रेंडविज जी ने चुनाओं लड़ते समय उनके उपर तायर क्रिमनल केसिस को कहीं न कहीं चुपाने का काम किया एफटिविट में मामला न्याले में गया नीचे के न्याले ने उन्हें क्लींचिप दे दी लेकिन सुप्रीम कोड में आज फैसला आया है कि जो जानकारी चुपाई ये गलत है और मुकदमा आगे चलेगा हम इस निर्णे का स्वागत करते हैं और अब ये सिध हो गया कि मुखे मंत्री कहीं न कहीं मियमों को स्विकारते नहीं मानते नहीं अब उन्हें नेतिक आधार नहीं है कि वो राजनीती में रहें, वो तातकाल इस्तीफा दे और राजनेतिक जीवन से सन्यास्त ले, जब तक सुप्रीम कोड से फैसला नहीं आता, उन्हें चुनाव लड़ने का अधिकार नहीं है.